हम पढ़ रहे थे क्या? इन्वेस्टमेंट मोड मींस कि पैसा कहाँ से आएगा, कैसे लगेगा आपका। तो अब यहाँ पर क्या है कि हम कौन कौन सी फॉरेन कैपिटल अपने पास रिसीव कर सकते हैं और कैसे कैसे हम इनकरेज करें कि इंडिया में फॉरेन कैपिटल आए। एक बात सोचिए कि फॉरेन कैपिटल का इंडिया में आना, यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इंडिया में आना, बताइए मेरे को कि जो बैलेंस ऑफ पेमेंट होता है, सॉरी जो आपका फॉरेन रिजर्व होता है, उस पर कैसा इम्पैक्ट डालेगा, नेगेटिव या पॉजिटिव? पैसा आ रहा है, FDI आ रही है, तो बताइए फॉरेन रिजर्व बढ़ेंगे या कम होंगे?
पॉजिटिव।
पॉजिटिव आएगा ना कि आपके पास वो वैल्यू आएगी, आपके पास फंड्स आएंगे। अभी आपने सुना होगा कि अभी ये केस भी थोड़ा हाईलाइट है कि जो सीएम मनोहर लाल खट्टर है वो वहाँ पे गए हुए हैं सऊदी अरेबिया, सुना है आपने, और वो पासपोर्ट भूल गए। ये केस चला, उसको जो अथॉरिटी अधिकारी था, उसका ऑफिसर था, उसको सस्पेंड कर दिया। कल की न्यूज़ है ये, अगर आपने देखी हो तो। एक्चुअली क्या है कि एक जो ग्लोबल सिटी बनाना चाहते हैं गुरुग्राम यूनिवर्सिटी के, गुरुग्राम में वो लाइक मतलब लाइक सिंगापुर टाइप, और उसके लिए इन्वेस्टमेंट चाहिए, तो वो इन्वेस्टर ढूंढने के लिए बाहर गए, यानी फॉरेन कैपिटल बाहर से ढूंढने के लिए कि इंडिया में आके, हरियाणा में आके उस सिटी के लिए पैसा मिल जाए, स्मार्ट सिटी के लिए। तो वो इन्वेस्टर ढूंढने गए, तो वो केस इसलिए हाईलाइट हो गया क्योंकि वो पासपोर्ट जैसे वहाँ पे गए ना, तो वो पासपोर्ट नहीं था उनके पास, तो खुद का पासपोर्ट नहीं होने की वजह से फिर वो थोड़ा सा डिले हो गया, इस तरीके की चीज़ें हो गई, तो वो केस हाईलाइट हो रखा है। तो आपने देखा भी होगा, नहीं तो आप देख लेना। तो मेन पर्पज़ क्या होता है कि फॉरेन लोग यहाँ आए, पैसा लगाए। हर कोई कंट्री चाहती है कि उनकी कंट्री में पैसा लगे बाहर का, ठीक है, बाहर का क्या लगे, पैसा लगे, ठीक है। तो, तो अब फॉरेन कैपिटल का मतलब होता है कि जो भी कोई government of the other country, कोई इंडिविजुअल, कोई इंस्टीट्यूशन आपकी कंट्री में आके पैसा लगाए या प्रोवाइड करे, तो वो क्या हो गया आपकी फॉरेन कैपिटल। समझ में आई बात? तो इसमें क्या है, फॉरेन कैपिटल का मीनिंग क्या हुआ? मीनिंग का मतलब हुआ कि इन्वेस्टमेंट, हम बात कर रहे हैं यहाँ पर इन्वेस्टमेंट मोड ही समझेंगे आप। यहाँ पर क्या है, investment of capital by foreign government, चाहे गवर्नमेंट करे आपकी, चाहे इंडिविजुअल करे, चाहे आपका कोई भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन करे, कोई इंस्टीट्यूशन करे, आप में पैसा आना चाहिए। Foreign capital means capital other than your country, चाहे कोई भी इन्वेस्टमेंट करे, किसी भी फॉर्म में दे, आपको पैसा आना चाहिए, चाहे लोन दे, चाहे आपकी इन्वेस्टमेंट करे, FDI लगाए, चाहे एफआईआई, हर कोई चाहती है अट्रैक्शन कि भाई हर कोई कंट्री चाहती है कि उसके, अ, फॉरेन लोग यहाँ पर आके पैसा लगाए, ठीक है। आगे बात समझ में, व्हाट इज, बिल्कुल आप लोन लगा रहे हो, आप लोन, फॉरेन कैपिटल का मतलब क्या फॉरेन से पैसा है, मैं ये नहीं कह रहा, इन्वेस्टमेंट तो है ही, उनकी तरफ से तो इन्वेस्टमेंट है।
लोन भी इन्वेस्टमेंट होगा।
आप किसी को भी इंटरेस्ट पे पैसे दे रहे हो, आपकी तरफ से तो वो इन्वेस्टमेंट ही हो गया ना। बॉन्ड में पैसे लगा रहे हो, वहां पे भी तो आपको लोन, लोन ही दिया है। डिबेंचर्स में पैसे लगा रहे हो, वो भी तो लोन है, इन्वेस्टमेंट है। और यहाँ पर मीनिंग क्या हुआ, फॉरेन कैपिटल का मतलब, फॉरेन कैपिटल मीन्स आपकी कंट्री को छोड़ के बाहर से कैसा भी पैसा आ रहा हो, आपकी क्या होगी, इन्वेस्टमेंट, मतलब फॉरेन कैपिटल होगी।
उसमें आपकी अर्निंग्स नहीं है कि आप अर्निंग कर रहे हो। फॉर एग्जांपल आपने इन्वेस्टमेंट कर रखे है, आपकी अर्निंग, वो उसकी बात नहीं कर रहे हैं हम, बात कर रहे हैं कि बाहर से बिना कुछ कमाए हुए आपके पैसा आ रहा है एज ए इन्वेस्टमेंट, ठीक है। उसके बाद क्या है, चाहे कोई भी कंट्री हो, चाहे आपकी डेवलप्ड कंट्री हो चाहे डेवलपिंग कंट्री हो, सभी को हेल्प चाहिए होती है ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए, पैसा चाहिए होता है बाहर का पैसा, ठीक है। चाहे डेवलप्ड हो, इंडिया कैसी कंपनी है, कंट्री है, डेवलप्ड या डेवलपिंग? डेवलप किसने कहा डेवलपिंग? पैरामीटर है इसका डेवलपिंग डेवलप्ड का? There is no parameter of developing और डेवलप्ड कंट्री, सिर्फ पैरामीटर है अंडर डेवलपमेंट कंट्री जो लीस्ट डेवलपमेंट कंट्री जो कि यूएनओ ने दे रखा है। हर कोई कंट्री अपने आप को या तो डेवलप कराती है या डेवलपिंग। और इसी पर ना एक इश्यू हुआ, चाइना जैसे इंडिया डेवलपिंग कहता है, चाइना को लोग डेवलप्ड मानते हैं और दूसरी कंट्री, चाइना कहते हैं हम भी डेवलपिंग कंट्री में आते हैं। डेवलपिंग कंट्री होने की वजह से आपको जो अंकटाड की फैसिलिटी है, डब्ल्यूटीओ की फैसिलिटी बहुत सारी मिलती है। एक तो इसका कोई क्राइटेरिया नहीं है कहीं पे भी रिटर्न में कि कौन सी डेवलपिंग होगी कौन सी डेवलप्ड है। लेकिन फिर आप कहोगे कि यूएसए अपने आप को डेवलप्ड क्यों कहता है, कनाडा अपने आप को डेवलप क्यों कहता है? कनाडा ने सबसे पहले कहना स्टार्ट कर दिया, मतलब कि जब थोड़े से पैसे आए, ऑस्ट्रेलिया अपने आप को डेवलप कहता है, न्यूजीलैंड अपने आप को डेवलप कहता है। देखो इससे क्या होता है, टैग लग जाता है कि हाँ भाई एक डेवलप्ड कंट्री है, अच्छी अट्रैक्शन बनता है उन चीज़ों का। कोई कंट्री चाहता है कि वो डेवलपिंग ही रहे, कोई चाहती है अपने आप को डेवलप करना, ठीक है, लेकिन इसका कोई कहीं पे भी क्राइटेरिया नहीं है, ठीक है, अपने तरीके से है सबके, ठीक है। तो मैंने क्या बताया, मीनिंग क्या है फॉरेन कैपिटल का, ये मतलब आप समझ गए हो। इसमें ज़रूरी नहीं कि कैपिटल इन्वेस्टमेंट हो, मैंने कहा लोन की इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है, कोई भी इन्वेस्टमेंट हो, कोई भी कंट्री हो, ये नहीं कि सिर्फ डेवलपिंग को चाहिए, अंडर डेवलपमेंट को चाहिए, डेवलप भी हो चाहिए डेवलपिंग, सभी को पैसा चाहिए होता है, ठीक है। फॉरेन कैपिटल हमेशा याद रखना आपका क्या होगा, अगर इंडिया में पैसा आ रहा है ना तो इनफ्लो होगा, ठीक है, क्या होगा आपका इनफ्लो होगा, और बाहर जा रहा है तो आपका आउटफ्लो होगा। अरे इसमें देखो क्या क्या आया, फॉरेन एड, सहायता। फॉरेन एड का मतलब होता है कि आपको या तो विदाउट एनी रीपेमेंट ऑब्लिगेशंस या बहुत ही कंसेशन रेट पे आपको पैसा वापस करना है। फॉर एग्जांपल कोविड की सिचुएशन आती है, या फिर आप देखिए कहीं पर भी जैसे ड्रोट आती है आपके पास, बाढ़ आ जाती है, इस तरीके की जो चीज़ें आती है आपके पास, तो उसमें क्या होता है, उसमें कुछ दूसरी गवर्नमेंट आपको हेल्प प्रोवाइड करती है दूसरी कंट्रीज की, या इंडियन से भी बाहर पैसा जाता है, तो वो क्या होती है, फॉरेन एड विदाउट ऑब्लिगेशंस, मतलब रीपेमेंट ऑब्लिगेशंस के साथ, ठीक है। तो फॉरेन एड भी इंक्लूड हो गई, एक ये कॉमर्शियल बोरोइंग्स, मतलब आप कॉमर्शियल बोरोइंग क्या होगी, जिस पर आपको एक इंटरेस्ट रेट पेमेंट करनी होगी, ठीक है। अब ये यहाँ ये कहाँ से ले सकते हो आप, आप यहाँ इसको आईएमएफ से ले सकते हो, वर्ल्ड बैंक से ले सकते हो, किसी और एडीबी से ले सकते हो, और बहुत सारे हैं आपके पास इंस्टीट्यूशन से ले सकते हो। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या आपकी फॉरेन इन्वेस्टमेंट, फॉरेन इन्वेस्टमेंट का मतलब FDI आना, पैसा लगा रहे उन्हीं का रिस्क है। FDI लगाने आपने कल पढ़ा था कि रिस्क उन्हीं का होगा। तो ये इन इन फॉर्म में आपके पास फॉरेन कैपिटल आएगी, ठीक है। अब देखिए कौन कौन से कंपोनेंट है, हमने अभी पढ़ा कि फॉरेन एड है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट है, कमर्शियल बोरोइंग्स है। तो देखिए आप इसको डिटेल में पढ़ते हैं। सबसे पहले है फॉरेन एड। सबसे पहले इसमें क्या है, ग्रांट्स। देखो जैसे जो भी ये स्कॉलर्स पीएचडी कर रहे हैं ना, अब इनको कोई ये नहीं कहता कि जैसे मान लाइक मेरी मेरी फेलोशिप आती है तो मैं ये नहीं कहता कि भाई मेरी कोई सैलरी आती है, मैं नहीं कहता, मैं कहता हूँ फेलोशिप आती है, एक ग्रांट है जो मुझे यूजीसी प्रोवाइड कर रही है। तो इसी तरीके से कोई गवर्नमेंट मतलब कोई इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस या कोई गवर्नमेंट आपको ग्रांट्स अवेलेबल कराती है, ठीक है। तो इसमें क्या होती है, इसमें आपकी कोई भी नॉन रीपेमेंट ऑब्लिगेशंस नहीं होती। लाइक जैसे आपने किसी को ऐसे ही डोनेट कर दिया हो, ग्रांट दे दियो कि आप ये काम कर लो, ग्रांट आप कर लो, इस तरीके से। आई मेरी बात समझ में? ग्रांट्स क्या होती है कि इसको आप नॉन रीपेमेंट ऑब्लिगेशन, कोई पेमेंट आपको नहीं करना, ठीक है। On the part of recipient nation, मतलब जो भी रिसीव कर रहा है उसको पेमेंट नहीं कर रहे। फॉर एग्जांपल इंडिया रिसीव कर रहा है रशिया से, पेमेंट नहीं करना ग्रांट के केसेस में। इसी के यूएसए पाकिस्तान को बहुत सारी ग्रांट्स अवेलेबल कराता, अफगानिस्तान को देता था, बहुत सारी कंट्रीज को देता था। तो ये क्या वो ग्रांट्स हो गई। सेकंड आई कंसेशनल लोन और सॉफ्ट लोन। देखो इनका मीनिंग समझ लो, अभी आपको आगे काम आएगा ये। सॉफ्ट लोन किसको बोलते हैं? जिस पर इंटरेस्ट रेट ना के बराबर होती है, ठीक है, बिल्कुल ही कम, और इसका रीपेमेंट टाइम पीरियड होता है चालीस से पचास साल या वेरी लॉन्ग टर्म पीरियड का, उसको बोलते हैं सॉफ्ट लोन। कम रेट होगी, इंटरेस्ट रेट होगी, टाइम पीरियड ज्यादा होगा, ठीक है। कंसेशनल लोन मतलब आप, हम आपको आ, कई बार तो इंटरेस्ट भी नहीं लेते, कहते हैं कि हम जैसे नहीं तो सब्सिडीज टाइप, जैसे आप इस पर पैनल लगवाते हो, आप सोलर पैनल लगवाते हो तो आपको सब्सिडी मिलती है, गवर्नमेंट चाहती है कि ये बढ़े आपका। तो इस तरीके से क्या है, क्या होता है कि आप जो इंटरेस्ट रेट होती है आपकी मार्केट रेट से आपको कम पे मिलती है। बेसिकली ये किसको मिलती है, जो आपके अंडर डेवलप्ड कंट्रीज होती है ना और लीस्ट डेवलपमेंट कंट्रीज, उनके लिए पैसा अवेलेबल होता है। आगे समझ में, ठीक है। उसके बाद आया, ये मैं बता चुका आपको कि दो तरीके के लोन देती है, एक तो प्रोजेक्ट स्पेसिफिक और दूसरा आपका नॉन प्रोजेक्ट। अब मान लो जापान की गवर्नमेंट ने इंडिया को लोन दिया है कुछ फाइव लाख करोड़ रुपीस का, तो वो कौन सा है, किस पर्पज के लिए था, बुलेट ट्रेन के लिए। तो बुलेट ट्रेन एक प्रोजेक्ट हो गया, तो ये कौन सा हुआ, प्रोजेक्ट स्पेसिफिक लोन। और इसके अलावा कोई जनरल लोन दे तो क्या होगा, non project non specific loan, ठीक है। एक तो क्या हुआ स्पेसिफिक और एक आया नॉन प्रोजेक्ट स्पेसिफिक, ठीक है, आया समझ में। उसके बाद आया loan from the international institutions. देखिए आपके पास ना बहुत सारे आपके इंस्टीट्यूशंस काम करते हैं जिससे आप पैसे ले सकते हो, मतलब लोन के लिए आप आपके पास अवेलेबल है। सबसे पहले आप इसमें आता है आईएमएफ।
आपके पास वर्ल्ड बैंक आ गया, एडीबी आ गया, ब्रिक्स बैंक आ गया, ठीक है, और बहुत आया, एआईआईबी आ गया, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, बहुत सारे बैंक्स हैं जिससे आप इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन जो आपको लोन देते हैं। हमें पता है जब भी बैलेंस ऑफ पेमेंट आपके पास कोई डेफिसिट होता है, हम आईएमएफ के पास लोन के लिए जाते हैं। डेवलपमेंट के लिए लोन चाहिए, रिकंस्ट्रक्शन के लिए चाहिए तो हम वर्ल्ड बैंक के पास से लगे। ये एशिया की कंट्री का बैंक है आपका ADB, Asian development bank, India इसमें कंट्रीब्यूटर है, ठीक है। ब्रिक्स बैंक है, इसमें भी इंडिया का कंट्रीब्यूशन है, ट्वेंटी परसेंट कंट्रीब्यूशन है। इन सभी में है, वैसे इंडिया का शेयर सभी में है जो मैं आपके सामने लिख रहा हूँ, लेकिन मेनली आपका जैसे एडीबी में है, ब्रिक्स में है, इनमें अच्छा कंट्रीब्यूशन है इंडिया का, ठीक है। तो अब यहाँ से आप पैसा ले, ले सकते हो। इसमें भी कैटेगरी होती है, सॉफ्ट लोन है, हार्ड लोन है, हर तरीके की, कोई कंसेशनल रेट पे देता है, कोई हाई रेट पे मिलता है, सबका अपना अपना है, ठीक है। ओके, उसके बाद आया आपके पास फॉरेन एड में क्या क्या इंक्लूड कर दिया आपने देख लिया। एक तो आपने ग्रांट्स इंक्लूड कर ली, आपने कंसेशन लोन ले लिया जिसमें फॉरेन गवर्नमेंट से लिया, project loan, non project loan, ठीक है। Loan from the international institution ये आप देख चुके हो कौन कौन से आप कहाँ से लिया। अब तीसरा जो आपके पास आया कमर्शियल बोरिंग। अब देखो हर एक कंट्री को पैसा चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अभी अभी ना अदानी ग्रुप को एसबीआई ने दस हजार करोड़ का लोन दिया है, है ना, तो कमर्शियल बोरिंग होगी भाई, इंटरेस्ट रेट चुकाएंगे वो, ठीक है। तो अब इसमें क्या होता है, कोई भी कंट्री है या कोई कंट्री की कंपनी है किसी दूसरी सोर्स के पास, मतलब क्या करती है, किसी दूसरी कंट्री में जाके उसके बैंक से, उसके गवर्नमेंट से लोन लेती है, कमर्शियल बोरिंग। कमर्शियल बोरिंग का मतलब हम आपको लोन, हमें, हमें लोन दे दीजिए, हम आपको जो मार्केट रेट है उसके अकॉर्डिंग या जो भी तय रेट होती है उसके अकॉर्डिंग आपको इंटरेस्ट पे करेंगे। तो ये हो गई आपकी कमर्शियल बोरिंग। कमर्शियल बोरिंग इसलिए कहा गया है क्योंकि इसमें ना जो, जो आपका रिसीवर है वो क्या करना चाहता है, डेवलपमेंट, अपनी ग्रोथ चाहता है, उसमें पैसा लगाएगा, वहां से कमाएगा, इंटरेस्ट पे करेगा, ठीक है। तो ये वो आपके पास, आ, ये आप लोन कहाँ से ले रहे हो, चाहे बैंक से ले रहे हो, कहाँ से, फॉरेन की बात करेंगे तो फॉरेन बैंक्स और नॉन रेजिडेंट डिपॉजिट्स, ये सब चीज़ें आ गई इसमें, ठीक है। अब इसमें देखिए under commercial borrowing interest rate क्या होगी, हाई होगी और टाइम पीरियड भी कम होगा, ठीक है, एज कंपेयर टू जो आपके कंसेशनल लोन है। कंसेशनल लोन या सॉफ्ट लोन में क्या बताया था, टाइम पीरियड तो होगा ज़्यादा और इंटरेस्ट रेट होगी, और ये जो लोन है इसमें क्या होगा, टाइम पीरियड आपका होगा कम और इंटरेस्ट रेट होगी ज़्यादा या मार्केट रेट के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये आपके सोर्सेज हुए। अब आपको ये समझ में आया कि हम फॉरेन कैपिटल में क्या क्या इंक्लूड करते हैं। तो फॉरेन एड, फॉरेन एड में आपने एक चीज़ देखी, जो ग्रांट्स होती है उसको वापस नहीं करना होता, ठीक है। कंसेशन लोन मिल जाते हैं आपके पास और इंस्टीट्यूशन से लोन ले सकते हो, कमर्शियल बोरोइंग हो सकती है। तो ये आपने पढ़ा। फिर उसके बाद आया इसी के जो फॉर्मेट है, आ, जो आपकी इन्वेस्टमेंट है वो कौन कौन सी हो सकती है। देखिए फॉरेन इन्वेस्टमेंट, ये हमने लास्ट ईयर लास्ट क्लास में भी पढ़ा था, फर्स्ट क्लास में भी पढ़ा, व्हाट इज फॉरेन इन्वेस्टमेंट. बाहर से पैसा आए, क्यों इंपॉर्टेंट है? देखो बाहर से पैसा आ रहा है आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? देखो आपको पैसा मिल गया, पैसा मिलते हैं आप कहीं इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, प्रोजेक्ट लगा सकते हो, उससे पैसा कमा सकते हो, ग्रोथ होगी, डेवलपमेंट होगी। हर कंट्री चाहती है, मैं फिर से बोल रहा हूँ, हर कंट्री चाहती है कि उसकी कंट्री में FDI आए, हर कोई कंट्री चाहती है। उससे उसका क्या होगा, FDI आएगा तो फॉरेन रिजर्व बढ़ेंगे और वो एक अच्छे आपके लिए एक प्लस पॉइंट होता है। तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो ये कैपिटल फॉर्मेशन में काम करता है, हेल्प करेगा, पैसे आएंगे, हेल्प होगी, ठीक है। दूसरा आपकी बिजनेस एक्टिविटीज को एक्सपेंड करेगा, ठीक है। इससे देखो पैसा आया, FDI लगा, यहाँ मैन्युफैक्चरिंग होगी, यहाँ से एक्सपोर्ट बढ़ेंगे, तो क्या होगा, एक्सपोर्ट आपके बढ़ेंगे और आपके गवर्नमेंट के रेवेन्यू बढ़ेंगे। देखिए अगर एक्सपोर्ट बढ़ेंगे ना तो एक और चीज फर्क पड़ेगा, क्या आपका बैलेंस ऑफ पेमेंट आपका या तो करेक्ट होगा या आपका प्लस में होगा, इंक्रीज होगा, ये भी ठीक है। उसके बाद है बैलेंस ऑफ पेमेंट, देखिए आगे दे ही दिया कि ये करेक्ट करेगा आपके बैलेंस ऑफ पेमेंट को। आगे समझ में, तो ये कुछ आपके बेनिफिट्स है फॉरेन इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करने के बाद, आपके पास आने के बाद, ठीक है। फॉरेन इन्वेस्टमेंट दो तरीके का होता है, या तो FDI होगा या आपका एफआईआई होगा। FDI का मतलब क्या होता है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। इसमें क्या होता है, कोई दूसरी कंट्री की कंपनी इस इंडिया में आकर या तो अपना प्लांट लगाती है खुद, सब्सिडीज लगाती है, या किसी दूसरी कंपनी का एक जो मेन पार्ट है मीन्स उसमें बड़ा इन्वेस्टमेंट करती है, तो वो क्या होगा, FDI, कंट्रोल आ जाएगा आपके पास, तो रिस्क भी ज्यादा होगा। तो देखो इसमें क्या होता है कि आपके पास कंट्रोल आ गया, कंट्रोल ओवर मैनेजमेंट, ठीक है। लॉन्ग टर्म कंसिडरेशन होता है, शॉर्ट टर्म के लिए नहीं, लॉन्ग टर्म के लिए, और आपका रिस्क भी क्या होगा, हाई। इस तरीके से क्वेश्चन आएगा कि FDI की कौन कौन सी फीचर्स है, तो आप लिखेंगे कंट्रोल होता है, लॉन्ग टर्म कंसिडरेशन होता है और हाईली रिस्क होता है, ठीक है। उसके बाद आपने पढ़ा एफपीआई और फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट। देखो पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, एक तो फुल फॉर्म भी याद रखना और एक आपका इंस्टीट्यूशनल, ये हो गया। मतलब क्या है, कोई foreign investors, foreign company, foreign government through stock exchanges like NSE और बीएसई, यहाँ से उन कंपनीज के शेयर्स को या डिबेंचर्स को, बॉन्ड्स को परचेज करती है। पर्पस होता है कि उनको कुछ इनकम जनरेट हो, तो वो क्या होगा आपका एफपीआई या FDI, एफआईआई। देखो पोर्टफोलियो का मतलब क्या होता है, पोर्टफोलियो का मतलब होता है कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ सिक्योरिटीज में आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो। फॉर एग्जांपल रिलायंस के तो आपने शेयर्स में पैसे लगा दिए, ठीक है, महिंद्रा के शेयर्स में पैसे लगा दिए, टाटा के बॉन्ड्स परचेज कर लिए, तो इसको बोलते हैं पोर्टफोलियो। सिंगल सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट कर सकते हो, आपके पास ऑप्शन है कि डिफरेंट में लगाए, तो डिफरेंट में जब आप करोगे तो उसको पोर्टफोलियो बोल देंगे, ठीक है। इसमें क्या होता है, मैनेजमेंट पे कंट्रोल होगा नहीं होगा, शॉर्ट टर्म का वहां पर लॉन्ग टर्म, तो ये क्या होगा, शॉर्ट टर्म, पैसे बेच के सिक्योरिटी पैसा निकाल लेंगे अपना, इनका मोटिव होता है रिस्क भी कम होता है, ठीक है, आया समझ में। उसके बाद देखिए कौन कौन से आपके पास FDI के वेज होते हैं, मतलब किस किस तरीके से आप FDI कर सकते हो। अब आपको नहीं ये टॉपिक FDI वाला बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगी कैसे होती है FDI। सबसे पहले establishment of fully owned subsidiary, खुद की सब्सिडी लगा दो, किसी की आपको रिक्वायरमेंट नहीं है, फॉरेन कंपनी है, इंडिया के किसी भी एक सेक्टर में आके, जैसे हरियाणा में आके, हरियाणा में गुरुग्राम में आके अपना एक प्लांट लगा दिया। थ्रू गवर्नमेंट मोड या थ्रू ऑटोमेटिक रूट, वो अभी हम डिस्कस करेंगे। किसी भी मोड से आके पैसा आपने सीधा प्लांट लगा दिया, मतलब अपनी ही सब्सिडी लगा दी, एक तो ये ऑप्शन है आपके पास। दूसरा क्या है, acquisition of purchasing shares. Means देखिए कोई भी कंपनी जो मैनेजमेंट के शेयर्स परचेज कर ले, मैनेजमेंट, ये कौन सा शेयर्स बात कर रहा है यहाँ पर, मैनेजमेंट शेयर्स बोल सकते हो आप, या ownership shares means equity shares. अगर आप इक्विटी शेयर्स में आप परचेज कर लेते हो तो जैसे 25% परचेज किया तो आपके पास ओनरशिप आ गई 25%, 50% कर लिया तो 50%। तो डिसीजन मेकिंग अगर आपको चाहिए तो 50% शेयर परचेज कर लो। तो एक ये भी आपका है कि आप मैनेजमेंट शेयर्स को आप परचेज कर सकते हो, ओनरशिप शेयर्स को आप परचेज करके क्या कर सकते हो, FDI आप कर लगा सकते हो। एक आपके पास ऑप्शन हो सकता है फॉरेन कोलाबोरेशन। इसमें क्या होता है, किसी पर्टिकुलर काम के लिए, टास्क के लिए दो कंट्रीज मिलकर कोलाबोरेट करती है, कोलाबोरेशंस करती है, ये भी पॉसिबल है। इसका और एग्जांपल अगर आप देखना चाहो, मैंने कहा बुलेट ट्रेन अच्छा एग्जांपल है। कोई रिसर्च एंड डेवलपमेंट वैक्सीन के लिए एक दो कंट्री साथ में आ रही है, तो ये भी आपके पास एक एग्जाम्पल है, ठीक है। अब देखिए, आपने पहली बार आप सुन रहे होंगे ये वर्ड्स टाइप ऑफ FDI में, किसी ने सुन रखा था ग्रीन फील्ड इन्वेस्टमेंट क्या होती है? हाँ जी सुना था, अब सुने आप। FDI के आगे आपका आता है ग्रीन फील्ड इन्वेस्टमेंट। देखिए इसमें क्या होता है, एक कंपनी आई बाहर से, बाहर से आके किसी कंपनी को एक्वायर किया। देखिए क्या होता है, एक take place either through opening of new branches. एक तो ये आपके पास है, आपने क्या किया, अपनी नई ब्रांचेस दूसरी कंट्री में जाके ओपन कर दिया, तो ग्रीन फील्ड इन्वेस्टमेंट हो गया, ठीक है। Country through finance, foreign financial collaboration, ठीक है। Green field mainly happens in new business cases. मतलब आपने क्या किया, आप अपनी कंट्री में गए, मतलब दूसरी कंट्री में गए, अपनी नई ब्रांचेज ओपन कर दी। क्या कर दिया आपने, न्यू ब्रांचेज ओपन कर दी, खुद की कर सकते हो, किसी के साथ कोलाबोरेशन के साथ कर, तो पल बल्कि होगी बिल्कुल नहीं, तो क्या होगी आपकी ग्रीन फील्ड इन्वेस्टमेंट। क्या होगी, ग्रीन फील्ड इन्वेस्टमेंट। बात समझ में आई कि आप अपनी न्यू ब्रांचेज ओपन कर रहे हो खुद अपने खुद पे उस पे या किसी दूसरे के साथ मिलके, तो होगी आपकी ग्रीन फील्ड इन्वेस्टमेंट। इसमें भी आगे कैटेगरी हुई, एक तो होती है वोली ओन सब्सिडरी, मतलब पूरा का पूरा पैसा आप 100% लगा रहे हो, तो मतलब क्या होगा, wholly own subsidiary, fully own बोल सकते हो, वोली ओन बोल सकते हो, मीन्स सारा पैसा आपने ही लगाया, सारे की सारा कंट्रोल किसका होगा, आपका, ठीक है।
हंड्रेड परसेंट आपकी क्या लेती है? Equity shares in another company. Another company का मतलब जो दूसरी कंपनी बनाई जा रही है उसमें, ठीक है। दूसरा क्या आया? पार्टली ओन सब्सिडी, जिसमें हंड्रेड नहीं है लेकिन पचास परसेंट से ज़्यादा होगा आपका शेयर, पचास से ज़्यादा होगा तभी आपके पास कंट्रोल आएगा, ठीक है। तो उसको बोलते हैं पार्टली ओन सब्सिडरी कंपनी, ठीक है। होली ओन समझ में आया और आपका आया इक्विटी अलायंसेज, अब मतलब पार्टली ओन आया, अब आया इक्विटी अलायंसेज। जब आपके शेयर्स ना इन्वेस्टमेंट पचास परसेंट से कम हो तो उसको बोलते हैं इक्विटी अलायंस, ठीक है। और लास्ट आया आपके पास इक्विटी अलायंस रेसिप्रोकल। अब देखो एक ये कंपनी ए, एक ये बी कंपनी है, ए ने बी में इन्वेस्टमेंट कर दिया, बी ने ए में कर दिया, तो ये क्या होगा? इक्विटी अलायंस रेसिप्रोकल, ठीक है। चार कैटेगरी बताइए आपको। पहले तो green field investment, green green field का मतलब होता है बिल्कुल नया इन्वेस्टमेंट करना, आप ये समझो, ठीक है।
जैसे सर अब वो एक नया रेस्टोरेंट खोला है कनाडा का वो टिम हार्टन मतलब कनाडा का रेस्टोरेंट है सर वो वहाँ पर था अब इंडिया फर्स्ट टाइम खुला है।
हाँ तो ग्रीन फील्ड होगा वो, हाँ हाँ तो वो ग्रीन फील्ड इन्वेस्टमेंट है, एक ये चीज देखना। और अब इसके चार पार्ट बता दिए, हंड्रेड परसेंट लगाया तो क्या कहोगे? फुल्ली ओन्ड है या ओनली ओन्ड है। पचास परसेंट से ज़्यादा सौ से कम है तो पार्टली ओन्ड। इक्विटी अलायंस पचास से कम और इक्विटी अलायंस रेसिप्रोकल दोनों कंपनी एक दूसरे में लगाती है। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। अब आया ब्राउन फील्ड इन्वेस्टमेंट, अभी नहीं आया कोई बात नहीं, आ जाएगा। मर्जर एंड एक्विजिशन आपको समझ में आया था कि मर्जर का मतलब क्या होता है। मर्जर में एक नई कंपनी बन के आएगी, ए बी से बनकर ए बी लिमिटेड, जैसे Vodafone plus Idea is equal to Vodafone Idea. अब इसमें मर्जर में क्या होता है, मर्जर में दोनों के बिजनेस साथ चल रहे होते हैं, चल रहे हैं ना वोडाफोन आइडिया, तो ये क्या आपका मर्जर का केस था। एक्विजिशन में क्या होती है कि बड़ी कंपनी स्मॉल कंपनी को एक्वायर करती है। मैंने बहुत एग्जांपल बताए थे कल, जबंग को एक्वायर किया अमेजन ने, ठीक है, हच को एक्वायर किया वोडाफोन ने, स्नैपडील को एक्वायर किया फ्लिपकार्ट ने। तो ये सब एग्जाम्पल है किसके, एक्विजिशन के। अब आया brown field investment, brown field investment, इसमें देखो क्या होता है, इसमें कोई कंपनी इंडिया में ऑलरेडी काम कर रही है, उसको एक्वायर किया और उसको कंप्लीटली बदल दे। वर्ड सुन लो मैंने क्या कहा है, एक तो न्यू, बिल्कुल न्यू हो जाए तो वो तो क्या होगा ग्रीन फील्ड। एक क्या पहले से चल रही है उसको खरीदा, पेट्रोलियम की कंपनी थी या मतलब आप पेट्रोल पंप थे उसको खरीदा, वो कुछ और बना दिया, स्कूल खरीद के हॉस्पिटल बना दिया, तो ये क्या होगा आपका ब्राउन फील्ड इन्वेस्टमेंट। देखो foreign company purchase running business but later it change completely, ये वर्ड ढूंढ लेना कंप्लीटली, ये क्या कहलाएगा आपका ब्राउन फील्ड इन्वेस्टमेंट।
सर जो मर्जर वाला है ना उसमें मतलब एक कंपनी इंडिया की होगी एक बाहर की होगी।
नहीं जरूर, अगर हाँ अगर इंटरनेशनल मर्जर की बात कर रहे हैं तो ठीक है। जैसे मर्जर का केस बहुत सारे होते हैं, जैसे हीरो होंडा, ये डी मर्जर हो गए अभी, पहले ही हीरो होंडा साथ साथ होती थी, पहले होंडा कंपनी और इंडिया की हीरो दोनों मिलके बन गई थी, इंटरनेशनल बन गई दोनों, अब दोनों डी मर्ज हो गई है, तो ये इसी तरीके से होगा आपका मर्जर भी, ठीक है। मारुति सुजुकी, मारुति इंडिया की सुजुकी बाहर की है, तो इस तरीके से।
ठीक है, आया समझ में सारा का सारा। तो ये था ग्रीन फील्ड, ब्राउन फील्ड, दोनों का मीनिंग बहुत अच्छे समझ लो। इसमें भी नहीं बन रही है, उसमें भी नहीं, दोनों में फर्क समझिए। ग्रीन फील्ड में तो क्या हो, कंप्लीटली नया है शुरू से ही, इसमें पहले जो चल रही है उसको खरीदा फिर नया बना दिया ब्राउन फील्ड में। आया इन्वेस्टमेंट का मीनिंग क्लियर हो गया ना, ठीक है ना, ठीक है। उसके बाद आया आपके पास भाई आ, कौन कौन से मतलब फॉर्म्स होते हैं कुछ मतलब अलग अलग बेसिस पे। देखिए कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर या रिस्ट्रक्चरिंग के बेसिस पर आपका हो गया एक्विजिशन, मीनिंग बताने की बार बार रिक्वायरमेंट पड़ेगी नहीं अब आपको। आपको मर्जर समझ में आ गया, मर्जर भी ठीक है ना, एक्विजिशन समझ में आ गया, मर्जर समझ में आ गया। उसके बाद फाइनेंशियल रिकंस्ट्रक्शन में देखो ये अब फिर से एक इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन आ गया आपके पास, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल और कॉन्ग्लोमरेट। देखो ध्यान से देखिए, ये तो हुआ हॉरिजॉन्टल, ये हुआ आपका वर्टिकल, इसी समझ में आ जाएगा। और एक ये हुआ आपका, अ, मतलब कॉन्ग्लोमरेट। इसका मतलब मैं अभी समझाता हूँ। ये मैंने लिखा वोडाफोन, ये लिखा मैंने आइडिया, दोनों बराबर की कंपनी थी, सेम इंडस्ट्री में थी, दोनों का मर्जर हो गया तो क्या होगा ये हॉरिजॉन्टल, ठीक है। एक कंपनी थी जैसे कार कंपनी है, मारुति कंपनी है, मारुति कार बनाती है, लेकिन एमआरएफ क्या बनाती है, टायर बनाती है। एमआरएफ क्या बनाती है, टायर, कार के का, जो कार है उसके टायर बनाती है। अब अगर मारुति एमआरएफ को एक्वायर कर ले, मतलब इसमें क्या है कि उसी फील्ड में, इंडस्ट्री में मतलब स्मॉल लेवल पर आपके लिए काम कर रही है, आपको क्या करे, सपोर्ट कर रही है, उसको एक्वायर कर ले तो होगा वर्टिकल, मतलब उससे कम लेवल की कंपनी है, उसको सपोर्ट करने वाली है। कार की हो गई, जैसे मैंने कहा टायर वाली कंपनी, उसको एक्वायर कर ली किसी कार कंपनी ने, ठीक है। उसके बाद देखिए कॉन्ग्लोमरेट, कॉन्ग्लोमरेट में क्या है, अब मान लो रिलायंस जियो क्या काम करती है, रिलायंस जियो क्या काम करती है, टेलीकम्युनिकेशन का काम करती है। और फेसबुक किसका काम करती है, सोशल मीडिया काम करती है। अभी दोनों का अगर का, का मर्जर हो गया, आपको पता होगा फेसबुक ने टेन परसेंट शेयर होल्डिंग ले ली है जियो में, रिलायंस में। तो ये क्या हुआ, दोनों अनरिलेटेड बिजनेस थे दोनों, मतलब एक बिजनेस दूसरे से बिल्कुल भी रिलेट ना करे तो उसको क्या बोलते हैं, कॉन्ग्लोमरेट। सेम लेवल का अगर बिजनेस है तो हॉरिजॉन्टल, और सेम लेवल का है मतलब क्या है कि सेम इंडस्ट्री है लेकिन स्मॉल लेवल पे काम कर रही है तो होगा वर्टिकल, और बिल्कुल भी रिलेटेड ना करे, अनरिलेटेड हो तो क्या होगा, कॉन्ग्लोमरेट, ठीक है। हॉरिजॉन्टल में क्या होता है, two same companies merge one acquire another, चाहे एक दूसरे को एक्वायर, एक एक्वायर कर लेकिन होगी सेम लेवल की। वर्टिकल में क्या होता है, two different units merge into one but one business unit is partially related, partially related है, मैंने कहा टायर बना रही है कंपनी, मारुति से पार्शली रिलेटेड है क्योंकि मारुति तब बनेगी जब टायर लग जाएंगे, तो ये क्या हो गया आपका वर्टिकल मर्जर और तीसरा है आपके पास कॉन्ग्लोमरेट। जब दो अनरिलेटेड कंपनी है एक साथ मिलकर काम करेगी तो वो क्या होगी? कॉन्ग्लोमरेट। आया समझ में? उसके बाद आया टेक्निक के बेसिस पे। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें भी आपको पता होना चाहिए। एक होता है होस्टाइल टेक ओवर और एक होता है फ्रेंडली मर्जर। पहले फ्रेंडली समझो। फ्रेंडली का मतलब है दोनों की इच्छा से मर्जर हुआ है। वोडाफोन आइडिया आइडिया दोनों चाहती थी कि मर्जर हो तो, तो क्या होगा? फ्रेंडली मर्जर। अब मान लो एक कंपनी बेचना नहीं चाहती है अपने, भाई बिल्कुल बनती नहीं है एक कंपनी की, लेकिन दूसरी चाहती है कि मैं इसको एक्वायर करूँ। उसके पास एक ऑप्शन है, क्या वो थ्रू थ्रू स्टॉक एक्सचेंज उनके शेयर्स परचेज कर ले, क्योंकि इन्वेस्टर बेचने के लिए रेडी हो, ज़्यादा प्राइस लगा तो वहाँ से परचेज कर लिया। अब ना चाहते हुए भी उनके पास कंट्रोल आ गया, तो वो क्या होगा आपके पास? Hostile take over, stock exchange के थ्रू आपने शेयर्स एक्वायर कर लिए। आगे समझ में दोनों का मीनिंग क्लियर हो गया, फ्रेंडली मर्जर और उसका होस्टाइल टेक ओवर। होस्टाइल में क्या हो, थ्रू स्टॉक एक्सचेंज आप कंट्रोल कर रहे हो, आप उसको शेयर परचेज कर रहे हो। फ्रेंडली में जानबूझकर दोनों कंपनियाँ साथ आई, ठीक है। एक ना और भी बताऊँ तो मैं आपको, एक अरेंज्ड मर्जर और होता है। क्या होता है? अरेंज्ड मर्जर। अरेंज मर्जर का मतलब होता है, अब आपने सुना होगा यस बैंक का केस सुना था, एक फ्रॉड आया था अभी, सुना था या नहीं? यस बैंक का जो ओनर था ना, उसने फ्रॉड कर दिया, वो सारा पैसा बेच के लोन वोन लेके भागना चाहता था, उसको जाने से पहले पकड़ लिया वो। फिर गवर्नमेंट ने क्या किया, मर्जर कर दिया उसका, कि उसका जो कंट्रोल है ना वो पूरा का पूरा कंट्रोल दे दिया किसको, एसबीआई को। तो ये क्या होगा, अरेंज मर्जर होगा। गवर्नमेंट ने अरेंज किया ये मर्जर, तो ये क्या होगा, अरेंज मर्जर, ठीक है। आया समझ में? अब बात आई आपके पास कि भाई क्या रीजन है for international merger and acquisition. देखो एक लिमिट के बाद आपकी जो डोमेस्टिक डिमांड है वो फुलफिल हो जाएगी। हाँ जी, पहला तो रीजन क्या था कि आपका डोमेस्टिक मार्केट सैचुरेटेड हो जाता है। दूसरा आपका high tariff are impose by the host. जब आप एक्सपोर्ट कर रहे हो तो आप पर ड्यूटीज बहुत ज़्यादा लगाती है। इंडियन जो है गवर्नमेंट होती है चाइनीज गुड्स के केसेज में स्पेशल ड्यूटी लगाती है, ठीक है ना, counter value duty, ad valorem duties और क्या बोलते हैं Chinese special safeguard duties, पता नहीं कितनी तरह की ड्यूटी लगाई, तब आपको प्रोडक्ट कितने में मिलता है। वो बिना ड्यूटी के मिले तो जो फोन आपको दस हज़ार का मिल रहा है वो तीन हज़ार में मिल सकता है। बट इसका एक रीजन है कि आपके डोमेस्टिक मार्केट पूरा खत्म हो जाएगा। सो, इसलिए क्या आपका कि ड्यूटी लगानी ज़रूरी भी होती है, लेकिन हम यहाँ इस पॉइंट से पढ़ रहे हैं कि भाई हमें मर्जर क्यों करना पड़ रहा है, एक्विजिशन क्यों करना पड़ रहा है, FDI क्यों लगानी पड़ती है। तो पहले बता के मार्केट को एक्सपेंड करने के लिए, दूसरा आपने पढ़ा कि भाई बहुत ज़्यादा ड्यूटी चार्ज करती है दूसरी कंट्री, इसलिए। तीसरा होती है firm possesses superior technology to take a lead in host nation. Lead ले सकती है मीन्स देखो अपने यहाँ पर एप्पल आई लीड कर रही है, वो दूसरी चाइनीज कंपनीज आ रही है, मोबाइल कंपनीज यहाँ आके बनाए तो भी लीड कर रही कर रही है नहीं? कोई इंडियन मोबाइल फोन आपके पास नहीं है, आप इतने स्टूडेंट्स हो, है ना? बताओ कौन सा यूज़ करते हैं। इंडिया में आई है कंपनी, ऐसी बात नहीं है। वो नहीं आया था, एक स्पाइस का फ़ोन आया था इंडिया से, वो भी चाइनीज़ था, सॉरी वो भी चाइनीज़ था। इंडिया का टाटा का फ़ोन था, कोई नहीं परचेज करता वो। टाटा फ़ोन आता था इतना सा, लेकिन हम उसको ना कि कम्पीट नहीं कर पाए टाटा की जो फ़ोन थे। रिलायंस का तो फ़ोन देखा होगा, चलो टाटा नहीं देखा, तो रिलायंस भी नहीं चला जाता। रिलायंस ने अभी एक आपने सुना होगा कि रिलायंस मोबाइल फ़ोन भी दे रहा था पाँच सौ रुपये में, वो भी नहीं चला। देखो आप चीज़ समझिए, सुपीरियर टेक्नोलॉजी के आगे नहीं टिक पाते। तो ये क्या आपके पास ये लीड करेगा। अपने पास क्या है ना, तो देखो अपने पास ना तो बहुत अच्छी ज़्यादा टेक्नोलॉजी है, ठीक है, कोई स्किल लेबर नहीं है, ना तो टेक्नोलॉजी है ना ही आपके पास स्किल लेबर है। अगर ये दोनों ही चीज़ें नहीं है, तीसरी और इम्पोर्टेंट बात, ना आपके पास कैपिटल है, ना आपके पास एजुकेशन है, सारी चीज़ें खराब है, फिर आप चाहते हो कि ये बने। अब आप ये कहोगे ना कि एजुकेशन हम पढ़ तो रहे हैं यहाँ पर, है ना, और ये जो बिजनेसमैन बन रही है भी तो ये बन, नहीं भाई, नहीं है ऐसा। अब मतलब इन सब चीज़ों की वजह से हम पीछे रह जाते हैं कहीं ना कहीं, ठीक है। चलो आ जाओ, हम क्या पढ़ रहे थे भाई, जिसके पास टेक्नोलॉजी होगी वो लीड करेगा, उसके बाद कहीं ना कहीं ना अवेलेबिलिटी होती है रॉ मटेरियल की, स्किल्ड लेबर की होस्ट नेशन में। चाइना में गवर्नमेंट जाने का, दूसरी कंपनी जाने का, बहुत सारी कंट्री वहां पर है, कंपनीज है, उसका रीजन यहाँ पर, वहां पर लेबर है, एक तो स्किल्ड लेबर है सारी, दूसरा उसकी कॉस्ट बहुत कम है, प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा है। तो देखिए आप, होगा ना फायदा वहां पे। इंडिया में आके करेंगे क्या, इंडिया में आपको देखिए यहाँ पर आपने पता होगा कि मारुति का प्लांट था यहाँ पे, उसको शिफ्ट करके गुजरात लेके जा रहे हैं वो। दूसरी चीज, आप यहाँ, यहाँ पर हरियाणा के हो, आपको जॉब चीज नहीं मिलेगी, मतलब बड़ी दिक्कतें हैं आपके, एक इमेज आपकी इस तरीके से बन गई है कि लोकल, लोकल बंदा, अ, काम करना पसंद नहीं करता, उसको शाम को घर भी जाना है, छुट्टियाँ भी चाहिए। दूसरे जो बाहर का बंदा होगा, मान लो फॉर एग्जांपल कोई यूपी से है, बिहार से है, यहाँ के रूम लेके तो रहेगा वो, है ना, काम भी अच्छा करेगा, ओवर टाइम भी करेगा, तो उसको कंपनी उसमें देखेगी। तो इंडिया में इस तरीके का कल्चर है कि भाई हमारे पास एक तो स्किल लेबर, इस पे इसके लिए एक स्पेशल यूनिवर्सिटी ओपन की गई है इंडिया में, स्पेशल 2000, मतलब, अ, ये अपने हरियाणा में ही है, पता है कहाँ है स्किल यूनिवर्सिटी? हरियाणा में पलवल में ओपन हुई है, श्री विश्वकर्मा स्किल यूनिवर्सिटी। इस पर्पज़ के लिए उसमें सबको स्किल बेस्ड काम होता है, वहाँ सिखाया जाता है हर चीज़। मतलब मैं गया हूँ वहाँ पर तो मैंने देखा है कि वहाँ पर एक्चुअलिटी में काम हो रहा है। अभी तो उसका ट्रांजिट ऑफिस तो गुरुग्राम में है, लेकिन बन रही है बहुत ही वाइड स्केल पे बनाई जा रही है। स्किल की रिक्वायरमेंट पड़ गई, बहुत सारे डिपार्टमेंट है जो स्किल के लिए काम करते हैं, मतलब एनएसडीसी है, आपका सीडीएससी है, मतलब हरियाणा में भी है, बहुत सारे डिपार्टमेंट जो आपके स्किल बेस्ड लर्निंग के काम करते हैं। और भी छोड़िए आप, अब दिल्ली बाईपास अभी क्रॉस करोगे ना, अभी थोड़ी सी आगे जाके देखना, इधर एक स्किल सेंटर है, क्रॉस करते हैं आप दिल्ली बाईपास को, दिल्ली रोड पे जाओगे, इधर आपको दिख जाएगा कौन सा है, मेरे को ध्यान नहीं है, बोर्ड लगा हुआ काफ़ी बड़ा, ठीक है। आपके गाँव में भी होगा कोई ना कोई स्किल, पर आपका ध्यान नहीं है, कोई बात नहीं, चलो आ जाओ। हमने क्या बताया कि रीजन क्या थे आपके इंटरनेशनल मर्जर एक्विजिशन के। अब ये आता है कि FDI क्यों बेटर है ट्रेड से। ट्रेड का ऑब्जेक्टिव क्या था, फिर से बताना, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन विद एक्सपेंशन, ये था ना। मैं बार बार ये इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यही क्वेश्चन है एग्जाम के। FDI क्यों बेटर है भाई आपका? देखिए आप क्या होता है, अगर आप FDI कर रहे हो तो different market can be better be serve with differential product. एक प्रोडक्ट बनाया, हर जगह आप अवेलेबल वही करा रहे हो, तो आप तो जो प्रोडक्ट बना रहे हो यहाँ के एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग बना रहे हो, यहाँ के टेस्ट के अकॉर्डिंग बना रहे हो, लेकिन वहाँ का टेस्ट अलग है। फॉर एग्जाम्पल डोमिनोज का अगर आप एग्जाम्पल बात करें, मान लो डोमिनोज वहाँ से सर्व करे तो इंडिया का टेस्ट अलग है, इवन इंडिया में बहुत सारे टेस्ट, टेस्ट है। तो मतलब आपको क्या चाहिए, FDI लगानी चाहिए, क्योंकि वहीं बनाया, उन्हीं के अकॉर्डिंग बनाया, डिफरेंशिएट प्रोडक्ट बनाया और बेच दिया। एक तो ये हुआ, ये प्रैक्टिकली समझना है, रटना नहीं है कि एक्चुअलिटी में ऐसा होता है। आई भी बड़ा प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है तो इसको ऐसे ही समझना है। क्या एक्चुअलिटी में ऐसा है कि आपका कल्चर हर एक जगह के साथ अलग है। इवन देखो आप हरियाणा में हो, हरियाणा में इस यहाँ आप रोहतक में किस तरीके की आपकी बोली बोली जा रही है, रेवाड़ी में अलग है, झज्जर साइड अलग है, सॉरी कैथल अलग है, सोनीपत और अलग हो गया, हिसार की तरफ अलग हो गया, हिसार के उस साइड और अलग हो गई। तो आप देखिए कितने तरीके का कल्चर है, तो टेस्ट भी अलग होगा, प्रेफरेंसेस भी अलग होगी। तो आप ये एक तो ये चीज़ हो गई, ठीक है। दूसरा क्या है, FDI ओवरकम्स टैरिफ। देखो ना, अगर आप FDI लगाओगे ना तो टैरिफ लगेगी ना आपकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट लगेगी, जो कि दोनों चीज़ें होती है आपकी ट्रेड में। ट्रेड में ट्रांसपोर्टेशन थ्रू रेलवे भेज रहे हो, चाहे आप थ्रू एयरलाइंस भेज रहे हो, थ्रू आप, आप शिप्स भेज रहे हो, कैसे भी भेज रहे हो, लगेगा ना ट्रांसपोर्ट चार्ज, वो नहीं लगेगा। दूसरा आपकी वो टैरिफ नहीं लगेगी, ये बच गया, ठीक है। फाइनेंशियल रिस्क आपका बच जाएगा। देखो कैसे फाइनेंशियल रिस्क कैसे बचेगा। एक तो होता है डाइवर्सिफिकेशन, समझते हो डाइवर्सिफिकेशन का मतलब? डाइवर्सिफिकेशन का मतलब होता है एक जगह काम ना करके अलग अलग जगह काम करो आप, ये होता है डाइवर्सिफिकेशन। आपने इसको एसएपी में पढ़ा होगा, अगर आपने ये सब्जेक्ट पढ़ा है, चूज किया है तो। एक सिंगल सिक्योरिटीज में पैसा ना लगा के अलग अलग में लगाया, इसको पोर्टफोलियो बोला। डाइवर्सिफिकेशन भी बोलते हैं। डाइवर्सिफिकेशन के आपने टाइप पढ़े होंगे। पॉजिटिव, पॉजिटिव का मतलब होता है अगर ए सिक्योरिटी बढ़ रही है, बी भी उसके साथ बढ़ रही है, तो पॉजिटिव डाइवर्सिफिकेशन होता है। ए अगर आपके साथ बढ़ रही है और बी इसके साथ कम हो रही है, इन्वर्स है, तो इसको नेगेटिव डाइवर्सिफिकेशन होता है। रिस्क किससे कम होता है बताना, इससे कम होगा या इससे कम होगा रिस्क? मतलब पॉजिटिव डाइवर्सिफिकेशन से या नेगेटिव से रिस्क किससे कम होगा बताइए?
नेगेटिव।
है? नेगेटिव होगा ना कि मान लो एक जगह है, मान लो इंडिया में आपका आ, क्या बोलता है अभी कंडीशन खराब है और वो डाउन जा रही है और उसके साथ जो है चाइनीज मार्केट वो नेगेटिव कोरिलेटेड है तो वो अप जाएगी, तो यहाँ का जो रिस्क था उससे कम हो गया, वो नीचे जाएगी तो ये ऊपर जाएगा, बैलेंस बना रहता है। तो ये आपका नेगेटिव होता है, पोजीशन नहीं होता। एक जीरो डाइवर्सिफिकेशन होता है, कोई मैच ही नहीं करता, मतलब कभी ए सिक्योरिटी के साथ ये बढ़ गया, कभी ए के साथ ये मतलब इन्वर्स भी है, पॉजिटिव, कोई रिलेशन ही नहीं है, कभी किसी डायरेक्शन कभी चेंज ही नहीं आया, तो ये होता है जीरो डाइवर्सिफिकेशन बोलते हैं। तो मतलब एक डाइवर्सिफिकेशन आपका फाइनेंशियल रिस्क कम हो जाता है। लास्ट आया हार्मोनी पॉलिटिकल रिलेशन, रिलेशन भी आपके अच्छे बनते हैं, ये भी आपका एक FDI मतलब आपका इंपॉर्टेंट है। मैंने कहा कि अभी सऊदी अरेबिया गए हैं, अगर वो यहाँ पैसे लगाएंगे तो हमारे रिलेशन अपने आप अच्छे हो जाएंगे, इवन हरियाणा के अच्छे हो जाएंगे, इंडिया तो छोड़िए आप, है ना। तो ये सब चीज़ें आई आपकी FDI क्यों बेटर है। और इसको ना जब आप एग्जाम में अटेम्प्ट करें, ये ज़रूरी नहीं है कि चार ही पॉइंट मिले आपको, छः और बन सकते हैं, कुछ भी बनाए, लेकिन आपने अपनी कॉग्निटिव स्किल को यूज करके बताना कि हाँ ये होगा, ठीक है। समझ में आई ना बात? कंटेंट कुछ भी हो, आपका माइंड डेवलप होना जरूरी है, ठीक है। ओके, ये हो गया। उसके बाद देखिए पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, FII। FII का मतलब मैं बता चुका हूँ कि investment in the security through stock exchanges, ठीक है। अब क्या है इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है? To generate income. ये बार बार ये क्यों आ रहे हैं? क्योंकि ये इंपॉर्टेंट चीज़ है इसमें। अब इसमें कहाँ कहाँ पैसा लगा सकते हो? एडीआर। एडीआर का मतलब होता है अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट, अभी बताएंगे हम आपको इसके बारे में। GDR global depository receipt, FCCBs foreign currency convertible bonds और फॉरेन करेंसी एक्सचेंजेबल बॉन्ड्स और यूरो इशू। अब इनका मतलब समझ लो ब्रीफ ब्रीफ में, बाकी डिटेल में बताएंगे। एडीआर का मतलब होता है अमेरिकन डिपॉजिट रिसिप्ट। देखो पूरा आपको प्रोसेस बताता हूं मैं ये कैसे काम करता है। ये आपकी रिलायंस है, ये क्या आपकी रिलायंस कंपनी, ठीक है। इसको पैसे की रिक्वायरमेंट है रिलायंस इंडस्ट्री, इंडस्ट्री को। इसका एक अकाउंट है एसबीआई में। ये रिलायंस क्या कहता है कि मेरे, मेरे बिहाफ पर एसबीआई कहता है कुछ रिसिप्ट इशू की जाए फॉरेन में और वहां से पैसा कलेक्ट किया जाए, ठीक है। ये इसके लिए एग्री कर देता है, मतलब अलाउड करेगा क्योंकि इसके ऑर्डर के बाद ये इसकी कंसेंट के बाद ये काम कर रहा है। एसबीआई ने क्या किया, एसबीआई ने कुछ रिसिप्ट बनाई और इसको अब ये गया यूएसए, यूएसए में चला गया नैस्डैक, यूएस, क्योंकि ये यूएसए का एक स्टॉक एक्सचेंज है नैस्डैक, वहां पर चला गया और इसने जो रिसिप्ट बनाई इसके स्टॉक एक्सचेंज पर क्या करा दी, रजिस्टर्ड करा दी, ठीक है। क्या करा दी भैया, आपकी प्रोसेस भी समझ लेना साथ साथ। अब आपका क्या हुआ, इसका रजिस्ट्रेशन करा दिया। रजिस्ट्रेशन कराने के बाद अब एसबीआई क्या करता है, एक पर्सन को अपॉइंट करता है एज एन एजेंट।
एसबीआई कह सकते हो और रिलायंस का कह सकते हो। रिलायंस का होगा कि रिलायंस की ऐसे ऐसे रिसिप्ट आई हुई है, अब इसकी ये एडवर्टाइजमेंट करेगा कि भाई ये ऐसे ऐसे रिसिप्ट है वो करो। अब ये यहाँ की पब्लिक को पता लगेगी, कहाँ की पब्लिक को? यूएसए की पब्लिक है ना, अमेरिका की पब्लिक को पता लग गई है। अब ये लोग यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ से परचेज करेंगे इन रिसिप्ट को, ठीक है, पैसा लगा दिया। अब ये पैसा यहाँ आएगा एसबीआई के पास और एसबीआई देगा इसको। ये क्या हुआ, एडीआर इशू हुआ है। क्या हुआ है? एडीआर, अमेरिकन डिपॉजिटरी, ठीक है। अगर अमेरिका के अलावा, अमेरिका अपने आप को स्पेसिफिक रखना चाहता है तो इसने हम अमेरिकन लिख दिया। अमेरिका के अलावा किसी भी दूसरे मार्केट में आप इशू करते हो, अब अमेरिका के अलावा मैंने लिखा चाइना का स्टॉक एक्सचेंज, जापान का लिख दिया, सिंगापुर का लिख दिया, कहीं का लिखूं तो वो जीडीआर हो जाएगा, प्रोसेस सेम रहेगा आपका। एडीआर और जीडीआर समझ में आया? ठीक है। नेक्स्ट आया आपके पास एक ना आईडीआर और होता है, आईडीआर। ये तो एडीआर जीडीआर में क्या हुआ, इंडियन कंपनी बाहर से पैसा कलेक्ट कर रही है, कोई फॉरेन कंपनी इंडिया से आके पैसा इकट्ठा करे ना तो उसको बोलते हैं आईडीआर, इंडियन डिपॉजिटरी रिसिप्ट। जैसे अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट था ना, इसी तरीके से क्या होगा, इंडियन डिपॉजिटरी रिसिप्ट। अब दूसरी चीज देखिए, अब थोड़ा सा और ब्रीफ में मीनिंग बताता हूं मैं। आपने पढ़ा था FCCB, foreign currency convertible bonds और एक्सचेंजेबल बॉन्ड्स। अब दोनों में डिफरेंस समझिए। Foreign currency convertible bonds, process same वो आपका वही वही मतलब रिलायंस, ये क्या आपका एसबीआई, इसने क्या कर दिया, इश्यू बॉन्ड्स। अब यहाँ पर क्या कर दिया, बॉन्ड्स इश्यू कर दिया फॉरेन के लिए। वहां स्टॉक एक्सचेंज नहीं, अब आपने बस कह दिया कि हमारे हैं, किसी स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू आपने बोल दिया, बैंक के थ्रू बोल दिया, स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू बोल दिया। वहां के लोग पैसे लगा रहे हैं, लेकिन कंडीशन लिखी हुई है इस पे कि भाई ये कैटेगरी है इसकी एफ सी सी बी इसकी, मतलब ये बॉन्ड्स आप अभी अभी परचेज कीजिए, यानी फॉरेन करेंसी है अभी ये फॉरेन करेंसी हमें दीजिए, इन बॉन्ड्स को हम क्या करेंगे, आपको सिक्योरिटी में कन्वर्ट कर देंगे, किसकी में, कंपनी के, रिलायंस के, रिलायंस में इशू कर देंगे शेयर्स कुछ टाइम पीरियड के बाद, आफ्टर थ्री मंथ या थ्री इयर्स के बाद। मतलब आप अभी हमें बॉन्ड, हमारे बॉन्ड्स परचेज करो, हमें पैसा दो, एक टाइम पीरियड के बाद इन बॉन्ड्स को हम कन्वर्ट कर देंगे इक्विटी शेयर्स में खुद की कंपनी के। तो ये क्या हुआ आपका, फॉरेन करेंसी कन्वर्टेबल बॉन्ड्स, यानी बॉन्ड्स कन्वर्टेड इनटू सिक्योरिटीज, यानी इक्विटी शेयर्स। तो ये तो हुआ आपका क्या, एफ सी सी बी। अब आता है एक्सचेंजेबल की, एफ सी सी ई बी है ना, फॉरेन करेंसी एक्सचेंजेबल बॉन्ड्स। इसमें क्या होता है, प्रोसेस सेम रहता है। अभी आपने क्या कहा था कि बॉन्ड्स किस में कन्वर्ट हुए थे, बॉन्ड्स कन्वर्ट हुए थे ओन इक्विटी, है ना। और उस केसेस में आपके जो बॉन्ड्स होते हैं, बॉन्ड्स आप कन्वर्ट करवा सकते हो जैसे किसी दूसरी कंपनी के शेयर्स में, टाटा में। क्यों? क्योंकि रिलायंस का ऑलरेडी शेयर्स होता है टाटा में, तो जितना टाटा के में शेयर्स होता है उसमें कन्वर्ट कर देंगे इसको। तो ये क्या हुआ? एक्सचेंजेबल बॉन्ड। यूरो इशू का मतलब होता है किसी भी यूरोपियन यूनियन के मार्केट से, फॉरेन मार्केट से आप पैसा अरेंज कर रहे हो तो उसको बोल देंगे यूरो इशू। ठीक है, आया समझ में? ठीक है, तो ये था आपके पास क्या पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट। उसके बाद आया एंट्री रूट कौन कौन से होते हैं। देखो दो रूट होते हैं आपके पास, एक तो होता है ऑटोमेटिक रूट और एक होता है गवर्नमेंट रूट। मतलब इन रूट के थ्रू आप एंटर कर सकते हो किसी भी फॉरेन मार्केट में। देखो ऑटोमेटिक रूट का क्या मतलब होता है, कुछ मिनिमम कंडीशंस को फुल, फुलफिल करते हुए जो गाइडलाइंस दी हुई है किसने, आरबीआई ने, और आपका जो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन डिपार्टमेंट है, DGFT, director general of foreign trade का, और जो फॉरेन डिपार्टमेंट है उसकी गाइडलाइंस को फुलफिल करो। उन कंडीशंस को अगर आप फुलफिल कर रहे हो तो किसी भी इंडस्ट्री में इन्वेस्टमेंट कर दो। इस केसेस में ना तो आपको आरबीआई की अप्रूवल की रिक्वायरमेंट है ना किसी गवर्नमेंट की, मतलब ऑटोमेटिकली आप इन्वेस्ट कर सकते हो, लेकिन मिनिमम मैंने क्या कहा, मिनिमम कंडीशन को फुलफिल करना होगा। दूसरी चीज क्या है, गवर्नमेंट रूट। एक लिमिट के बाद आपको गवर्नमेंट की मतलब परमिशन चाहिए होगी। गवर्नमेंट रूट मतलब गवर्नमेंट और आरबीआई की परमिशन लेने के बाद ही आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, तो वो क्या होगा आपका गवर्नमेंट रूट। ऑटोमेटिक रूट का मतलब मिनिमम कंडीशंस को फुलफिल करते हुए किसी की परमिशन ना लेते हुए सीधा इन्वेस्टमेंट कर दो, ऑटोमेटिक है। गवर्नमेंट की परमिशन चाहिए, आरबीआई की चाहिए, तो क्या होगी आपकी, क्या होगी, गवर्नमेंट रूट। ठीक है, आई समझ में। 2000 करोड़ से ऊपर जैसे ही आपका पैसा चला गया तो एफआईपीबी क्या है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड की परमिशन की रिक्वायरमेंट होगी। ठीक है, मतलब इस ऊपर गए आपको एक ये clearance of cabinet committee on economic affairs, इसकी रिक्वायरमेंट होगी। इससे नीचे इस पे चले गए, इससे नीचे इस पे चले गए। ठीक है, हो गया क्लियर, गवर्नमेंट रूट का आ गया क्लियर। अब उसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट चीज आ रही है, बहुत बार एग्जाम में आई, ऐसे कौन कौन से सेक्टर्स है जहां पर आपकी FDI परसेंटेज में पूछी जाती है कितनी अलाउड है। दूसरा किस कौन कौन से ऐसे सेक्टर है कि जो अलाउड नहीं करता। देखो आप लॉटरी के बिजनेस में FDI अलाउड नहीं है, प्रोहिबिशन है लगी हुई है, आप इसमें पैसे नहीं लगा सकते FDI में। गैम्बलिंग के बिजनेस में नहीं लगा सकते, चिट फंड्स में पैसा नहीं लगा सकते, रियल इस्टेट में पैसा नहीं लगा सकते, और सिगार्स और तंबाकू में आप पैसा नहीं लगा सकते। ये क्यों इंपॉर्टेंट है? सिगार्स और तंबाकू में क्या है, कोई भी FDI अलाउड नहीं है, लेकिन अल्कोहल में आपके FDI अलाउड है, वो भी 100% अल्कोहल के केसेज में। ठीक है, एटॉमिक एनर्जी और रेलवे दोनों FDI के लिए बैन है।
रेलवे में भी बैन है और आपका एटॉमिक एनर्जी इसमें भी बैन है, ठीक है। तो पहले तो ये देख लो कहाँ कहाँ बैन है, लॉटरी के बिजनेस में, गैम्बलिंग में, चिट फंड्स में, रियल एस्टेट बिजनेस में, सिगार्स तंबाकू में, एटॉमिक एनर्जी और रेलवे, छह सेक्टर जहाँ पर आपकी FDI पूरी बैन है। आप FDI अलाउड ही नहीं है यहाँ पे, ठीक है। FDI की लिमिट कहाँ पर कि, कि, कितनी है, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है बैंक्स के केसेस में, और कुछ कुछ मैं बताऊं उसको याद रखना है। एक तो अल्कोहल में अभी बताया था मैंने 100% है, तंबाकू में बैन, सिगार्स में बैन, लेकिन आपका अल्कोहल में कितना है, 100% है। डिफेंस इक्विपमेंट में 49%, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर 74%, पब्लिक सेक्टर बैंक आपका 20% और प्राइवेट सेक्टर आपका 74। एक तो ये बहुत जल्दी आपको अच्छे से याद होना चाहिए, 20% और 74% FDI। कम्युनिटी एक्सचेंज में 49% है, इंश्योरेंस में ना 74 है, 49 तो जो आपके हैं वो ऑटोमेटिक रूट से है और 25% आपके गवर्नमेंट रूट से है, ठीक है। 74 क्या है, 74 टोटल है, जिसमें 49 ऑटोमेटिक रूट और 25 आपकी गवर्नमेंट रूट। प्रिंट मीडिया 26%, सिविल एविएशन की 51%, टूरिज्म सेक्टर में 100। अब आपको क्या क्या पता होना चाहिए, एक तो ये, एक ये, एक ये और एक आपका इंश्योरेंस, मेनली चार आपको पता होना चाहिए क्योंकि आपके सिलेबस में आती है, ठीक है।
सर ये नाइन पॉइंट क्या होता है?
सिविल एविएशन जो आपकी एयरलाइंस होती है ना, इसमें जो आपका 51% आपका, ठीक है। तो ये आपकी FDI की लिमिट है। ओके, तो ये हो गया आपका FDI वाला टॉपिक।